गुड मॉर्निंग, मैं Dr. Danny Saxena. लीजिए आज आपके लिए एक और एजुकेशनल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नया कॉन्सेप्ट लेकर आया हूँ और इस कॉन्सेप्ट का नाम है Managing Teaching Learning, शिक्षण अधिगम व्यवस्था या शिक्षण, शिक्षण अधिगम व्यवस्था का प्रत्यय। आइए जानते हैं किसने यह प्रत्यय दिया। Ivor Kevin Davis. Generally हम इनको आई के डेविस के नाम से जानते हैं। शिक्षण अधिगम व्यवस्था के इस कॉन्सेप्ट में इन्होंने चार सोपान बताए, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, लीडिंग और लास्ट में कंट्रोलिंग। नियोजन, संगठन, अग्रसरण और नियंत्रण। इससे पहले कि Managing Teaching Learning के इस कॉन्सेप्ट को जानें, आइए सबसे पहले देखते हैं कि थ्योरी ऑफ मैनेजमेंट का क्या इतिहास रहा है। एक नटशेल में जानने की कोशिश करते हैं। थ्योरी ऑफ मैनेजमेंट की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले क्लासिकल थ्योरी ऑफ मैनेजमेंट या जिसे बोलेंगे व्यवस्था का प्राचीन सिद्धांत, ये हुआ करता था। इस सिद्धांत के अनुसार कोई भी मनुष्य जब व्यवस्था करता था तो उसमें प्रजातांत्रिक गुण कम हुआ करते थे। वहाँ पर व्यक्ति को मशीन की तरह काम करना पड़ता था, आपस में उनके संबंध बहुत ज़्यादा प्रगाढ़ नहीं हुआ करते थे। बाद में कुछ समय पश्चात व्यवस्था का संक्रमणकालीन सिद्धांत ज़्यादा आए। उन सिद्धांतों के अनुसार या उन ट्रांजैक्शनल थ्योरी ऑफ मैनेजमेंट के अनुसार कुछ ऐसे इन थ्योरीज के अंदर डेमोक्रेटिक मीन्स दिखाई देने लगे, या ये कहूँगा कि प्रजातांत्रिक के जो बीज हैं वो हमें परिलक्षित होने लगे। आज कालांतर में अगर हम देखें तो व्यवस्था का आधुनिक सिद्धांत, मॉडर्न थ्योरी ऑफ मैनेजमेंट, ये इसके अनुसार सारे मैनेजमेंट के जितनी भी थ्योरीज हैं चल रही हैं, जो कि बहुत ज़्यादा डेमोक्रेटिक हैं। आपस में अगर प्रगाढ़ता की बात करूं तो वो बहुत ज़्यादा है। इसी टाइप के सिद्धांत के रूप में आई के डेविस ने अपना सिद्धांत दिया और व्यवस्था के ये जो आधुनिक सिद्धांत है इसी में हम आई के डेविस के इस सिद्धांत के बारे में हम अध्ययन करेंगे। आई के डेविस जिन्होंने नियोजन, संगठन, अग्रसरण और नियंत्रण, या मैं कहूँगा इंग्लिश में प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, लीडिंग, कंट्रोलिंग, ये चार सोपान बताए एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। सबसे पहले एक शिक्षक को प्लानिंग करनी होती है, उसके बाद वो ऑर्गेनाइजिंग करता है, फिर लीडिंग और उसके बाद लास्ट में वो कंट्रोलिंग करता है। आइए जानते हैं कि प्लानिंग में एक टीचर क्या-क्या करता है। सबसे पहले वो कार्य विश्लेषण करता है, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा होगा कार्य विश्लेषण। इसके तुरंत बाद जब वो कार्य विश्लेषण कर लेता है तो उसको इस प्लानिंग में कई बार शैक्षिक उद्देश्यों को भी पहचानना होता है। शैक्षिक उद्देश्यों को पहचानने के बाद नेक्स्ट है इसमें नंबर थर्ड, अधिगम उद्देश्यों को लिखना। तो नियोजन या प्लानिंग की मैं अगर बात कर रहा हूँ तो प्लानिंग में सबसे पहले टास्क एनालिसिस आ गया, फिर आइडेंटिफिकेशन ऑफ एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स आ गया, उसके बाद राइटिंग लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स। ये तीन कार्य प्लानिंग के अंतर्गत एक टीचर को करने पड़ते हैं। नंबर सेकंड देखते हैं ऑर्गेनाइजिंग, संगठन। संगठन में सबसे पहला कार्य एक शिक्षक को समुचित युक्तियों का चयन करना होता है जिससे कि वो अपनी Teaching Learning प्रोसेस को और ज़्यादा इफेक्टिव बना सके, सेलेक्टिंग अप्रोप्रिएट टैक्टिसेस। सेकेंडली, अगर मैं सेकंड नंबर पे इसका सोपान मैं दिखाऊं आपको तो ये है समुचित संप्रेषण नीतियों का चयन, selecting appropriate strategies. Last not least third number पे शिक्षण सामग्री का चयन। अपनी Teaching Learning सिचुएशन को, अपनी Teaching Learning सिस्टम को बहुत अधिक इफेक्टिव बनाने के लिए टीचिंग एड्स जो सेलेक्ट करने पड़ते हैं और वो पिन पॉइंटेडली जो जैसा विषय होता है उस हिसाब से वो टीचिंग एड सेलेक्ट करने होते हैं। नंबर थर्ड पे हम देखते हैं अग्रसरण। ये अग्रसरण आप देख पा रहे होंगे। अग्रसरण में अगर मैं बताऊं तो पहला स्टेप होता है छात्रों में अभिप्रेरणा उत्पन्न करना, और लास्ट नॉट लीस्ट यानी कि अग्रसरण का सेकंड और अंतिम जो सोपान है वो है अभिप्रेरणा विधियों का चयन करना। तो लीडिंग के अंदर एक टीचर दो कार्य करता है या करना चाहिए according to I K Davis. First of all enhancing student motivation, second selecting motivational strategies. अब चौथा और आखिरी हम स्टेप देखते हैं या सोपान देखते हैं जो है कंट्रोलिंग, नियंत्रण। नियंत्रण में एक टीचर को सबसे पहले अधिगम प्रणाली का मूल्यांकन करना होता है, एवेल्युएशन ऑफ लर्निंग सिस्टम, और इसके बाद सेकंड नंबर पे वो अधिगम मापन, मेजरिंग लर्निंग करता है। और सबसे अंतिम सोपान का अंतिम स्टेप है इसमें अधिगम उद्देश्यों द्वारा व्यवस्था, मैपिंग ऑब्जेक्टिव लर्निंग्स। तो आई के डेविस ने अपना ये कॉन्सेप्ट Teaching Learning सिस्टम के अंतर्गत दिया। जैसा कि मैंने बताया आप लोगों को कि सबसे पहले प्लानिंग, फिर ऑर्गेनाइजिंग, फिर लीडिंग, फिर कंट्रोलिंग, या हिंदी में कहूँ तो नियोजन, संगठन, अग्रसरण और नियंत्रण। ये चार स्टेप्स आई के डेविस या आइवर केविन डेविस ने बताए। आइए एक एक करके इनके विषय में थोड़ा सा जानते हैं। सबसे पहले प्लानिंग।
प्लानिंग जिसे नियोजन कहा गया, इसमें एक टीचर को तीन प्रकार की प्लानिंग करनी होती है। सबसे पहले टास्क एनालिसिस, सेकंड शैक्षिक उद्देश्यों को पहचानना, थर्ड अधिगम उद्देश्यों को लिखना। अगर टास्क एनालिसिस की बात आती है तो जनरली तीन प्रकार के टास्क एनालिसिस होते हैं। पहला कंटेंट एनालिसिस, जिसे पाठ्य वस्तु विश्लेषण कहते हैं। दूसरा क्रिया विश्लेषण, जिसे जॉब एनालिसिस बोलते हैं। थर्ड लास्ट नॉट लीस्ट कौशल विश्लेषण, स्किल एनालिसिस। कार्य विश्लेषण के अंतर्गत एक शिक्षक को अपने कार्य को विभिन्न भागों में विश्लेषित करके उसको छोटे-छोटे पदों में पहचानना होता है, जिससे कि वो छोटे-छोटे पदों को अचीव करता हुआ अपने उद्देश्यों को प्राप्त करता हुआ आगे बढ़ सके। सेकेंडली, अगर मैं इसमें बताना चाहूँ आपको तो दूसरा जो इसका स्टेप है वो है शैक्षिक उद्देश्यों को पहचानना, आइडेंटिफिकेशन ऑफ एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स। तो एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स को पहचानने में तीन पक्षों का सहारा लिया जाता है, ज्ञानात्मक पक्ष, भावात्मक पक्ष और क्रियात्मक पक्ष। मैं बताना चाहूँगा कॉग्निटिव, अफेक्टिव और साइकोमोटर की जब भी बात आती है तो निश्चित रूप से B S Bloom, doctor Benjamin Samuel Bloom को हम नहीं भूल सकते, जिन्होंने अपने ब्लूम्स टैक्सोनॉमी में इन तीनों ही डोमेन्स को, कॉग्निटिव, अफेक्टिव और साइकोमोटर, इन तीनों ही डोमेन्स को स्थान दिया है। जैसे कि आप देख रहे हैं कॉग्निटिव डोमेन जो है वो कहीं ना कहीं हेड से रिलेटेड है, जबकि अफेक्टिव डोमेन हार्ट से और साइकोमोटर डोमेन हैंड से। तो थ्री एच फैक्टर थ्योरी भी यहाँ पर दिखाई दे रही है। First H stand for head, second H stand for heart, third H stand for hand. आगे देखते हैं ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक पक्ष। ज्ञानात्मक पक्ष जो है वो बी एस ब्लूम ने 1956 में इसको प्रतिपादित किया अपने book taxonomy of educational objectives. Affective domain जो है वो 1964 में डेविड आर क्रथवॉल के द्वारा प्रतिपादित किया गया, जबकि क्रियात्मक पक्ष की अगर मैं बात करूं तो 1972 में ई जे सिम्पसन के द्वारा ये प्रतिपादित किया गया। ये जो साइकोमोटर डोमेन है लास्ट वाला, ये सिम्पसन ने ही नहीं बल्कि समय समय पर और भी व्यक्तियों ने दिया, आगे मैं आपको बताऊंगा। ज्ञानात्मक पक्ष, भावात्मक पक्ष और क्रियात्मक पक्ष, यहाँ पर इन तीनों को एक चार्ट के रूप में भी आप समझ सकते हैं। कॉग्निटिव डोमेन का रिलेशन हेड से है, जहाँ थिंकिंग होती है, और विजडम यहाँ पर अचीव होता रहता है। जबकि अफेक्टिव डोमेन जो है उसका रिलेशन हार्ट से है, फीलिंग होती है और एटीट्यूड डेवलप होता है किसी भी स्टूडेंट का। जबकि साइकोमोटर डोमेन की अगर मैं बात करूं तो इसका रिलेशन हैंड से है, एक्शन किया जाता है और स्किल डेवलपमेंट होता है इससे। जहाँ तक मैंने बात करी थी इन तीनों डोमेन्स की, तो यहाँ पर सबसे पहले कॉग्निटिव डोमेन का सबसे निचला जो कॉम्पिटेंसी है वो है ज्ञान या नॉलेज। सेकंड नंबर पे कॉम्प्रिहेंशन जिसे बोध कहते हैं, थर्ड नंबर पे एप्लीकेशन या प्रयोग, फोर्थ नंबर पर एनालिसिस जिसे विश्लेषण कहते हैं, उसके बाद सिंथेसिस जिसे संश्लेषण, और लास्ट में इवेल्युएशन। तो ये छह कॉम्पिटेंसीज हैं जो कि कहीं ना कहीं ज्ञानात्मक पक्ष में हमें परिलक्षित होती हैं। सिमिलरली अगर मैं बात करूं इफेक्टिव डोमेन की, तो यहाँ पर receiving, responding, valuing, organisation, conceptualisation, characterisation, by values, ये सब जो है यहाँ पर इफेक्टिव डोमेन में दिखाई देती हैं। जबकि साइकोमोटर डोमेन की अगर मैं बात करूँ तो साइकोमोटर डोमेन में सबसे पहले perception, set guided response, mechanism, complex overt response, adoption, organisation, ये सब स्टेप्स आते हैं। जैसे कि मैंने पहले भी बताया था, साइकोमोटर डोमेन खाली ई जे सिम्पसन के द्वारा नहीं दिया गया, समय समय पर अलग अलग एजुकेशनिस्ट ने इसको प्रतिपादित किया। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं आर एच दवे ने अपने अलग स्टेप्स दिए। आगे मैं अगर बात करूँ 1972 में ही अनीता हेरो का भी जो साइकोमोटर डोमेन है सामने हमें परिलक्षित होता है, दिखाई देता है। Last not least A J Rozumski के द्वारा भी ये दिखाई देता है। तो नियोजन में ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक पक्षों के को पॉइंट ऑफ व्यू रख के एक शिक्षक को अपने कार्य को आगे बढ़ाना होता है। अब आगे देखते हैं number third, writing learning objectives, अधिगम उद्देश्यों को लिखना। अधिगम उद्देश्यों की जब भी बात आती है तो रॉबर्ट मेगर और रॉबर्ट मिलर की को हम नहीं भूल सकते, जिन्होंने की एक्शन वर्ब्स दिए। वो एक्शन वर्ब्स जो कि ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक पक्ष के आधार पर दिए गए। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये दो ऐसे एजुकेशनिस्ट हैं, रॉबर्ट मेगर और रॉबर्ट मिलर, जिन्होंने knowledge, comprehension, application, synthesis, analysis, synthesis, evaluation के एक्शन वर्ब्स दी। जैसे अगर मैं नॉलेज की दो एक्शन वर्ब्स की बात करूं तो रिकॉल और रिकग्निशन, कॉम्प्रिहेंशन की बात करूं, दो मेन जो यहाँ पर एक्शन वर्ब्स मैं दिखा रहा हूँ, क्रिया सूचक या कार्य सूचक क्रियाएं जिसे बोलते हैं, एक्सप्लेन या डिस्क्राइब, एप्लीकेशन से रिलेटेड हो गई यूज़ और अप्लाई, एनालिसिस से रिलेटेड हो गई डिफ्रेंशिएट और कंपेयर, सिंथेसिस से रिलेटेड हो गई कंपोज और prepare, last not least evaluation से रिलेटेड हो गई जज या एसेस। यहाँ पर नॉलेज के साथ खाली इतनी ही नहीं, ये सब भी इससे रिलेटेड एक्शन वर्ब्स हैं। अब अगर मैं किसी बच्चे को कह रहा हूँ कि ये क्या है, ये चित्र किसका है, और वो ये बता रहा है कि this is the ताज, यह ताजमहल का चित्र है, इसका मतलब ये उसको ज्ञान हो गया, राइट, नॉलेज उसको है। कॉम्प्रिहेंशन के लिए कॉम्प्रिहेंशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। पर अगर मैं उससे पूछूं दूसरे चित्र दिखा के, बेटा इस चित्र में आप क्या देख रहे हैं, और वो उसका जवाब नहीं दे पा रहा है, जो कि आपको दिखाई दे रहा है, आप तो जानते ही हैं कि ये रानी की बावड़ी, ये जो बावड़ी है ये गुजरात में स्थित है। अगर बच्चा नहीं बता पा रहा है तो इसका मतलब उसको नॉलेज नहीं हुई। तो रॉबर्ट मेगर और मिलर ने सिर्फ नॉलेज के लिए ही नहीं, कॉम्प्रिहेंशन के भी एक्शन वर्ब्स दिए हैं, एप्लीकेशन के लिए भी बहुत सारी एक्शन वर्ब्स दी हैं। सिमिलरली एनालिसिस, सिंथेसिस और लास्ट नॉट लीस्ट इवेल्युएशन के लिए भी उन्होंने बहुत सारे एक्शन वर्ब्स दिए हैं। शिक्षण अधिगम व्यवस्था में हम दूसरे स्टेप पर आ गए, संगठन, ऑर्गेनाइजेशन। जब ऑर्गेनाइजेशन की बात आती है तो यहाँ पर सबसे पहला कार्य है एक टीचर को सेलेक्टिंग अप्रोप्रिएट टैक्टिसेस, टैक्टिसेस को सेलेक्ट करना पड़ता है, समुचित युक्तियों का चयन करना पड़ता है। और सेकंड नंबर पर समुचित संप्रेषण नीतियों का चयन, सेलेक्टिंग अप्रोप्रिएट स्ट्रेटेजीज। और थर्ड नंबर पर शिक्षण सामग्री का चयन करना पड़ता है, इफेक्टिव टीचिंग एड्स सेलेक्ट करने पड़ते हैं। अब समुचित युक्तियों का चयन में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर रॉबर्ट गेने के द्वारा दी गई जो लर्निंग एट टाइप्स की जो लर्निंग सिचुएशंस हैं उसकी नॉलेज होनी आवश्यक है। जैसे कि सबसे पहले रॉबर्ट गेने ने बताया कि सबसे पहले संकेत अधिगम होता है, फिर उद्दीपक प्रतिक्रिया अधिगम होता है, फिर श्रृंखला अधिगम होता है, मौखिक साहचर्य अधिगम होता है, भेदभावपूर्ण अधिगम होता है, अवधारणा अधिगम होता है, नियम अधिगम होता है, समस्या समाधान अधिगम होता है। अगर इंग्लिश में बोलना चाहूँ तो signal learning, stimulus response learning, chaining learning, verbal association learning, discrimination learning, concept learning, rule learning और प्रॉब्लम सॉल्विंग लर्निंग। ये जो एट टाइप की लर्निंग सिचुएशंस बताई गई हैं, जो कि एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में है, ये भी एक बहुत बड़े एजुकेशनिस्ट हैं जिनका नाम है रॉबर्ट गेने। रॉबर्ट गेने ने बताई है। तो ये सब एक शिक्षक को अप्रोप्रिएट टैक्टिसेस की तरह यूज़ करते हुए अपनी टीचिंग को इफ़ेक्टिव बनाना होता है। नेक्स्ट देखते हैं समुचित संप्रेषण नीतियों का चयन। जैसे कि संप्रेषण नीति की बात आती है तो यहाँ पर अप्रोप्रिएट स्ट्रेटेजी या कम्युनिकेशन स्ट्रेटेजी जो है उसमें दो टाइप की होती हैं, मौखिक और लिखित। मौखिक को भी हम दो अलग अलग भागों में बांट सकते हैं, निरंतर गद्य या अन्वेषण जिसे कंटिन्यूस प्रोस और यहाँ पर इसको ह्यूरिस्टिक्स कहा जाता है, जबकि लिखित संप्रेषण को रिटन कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी को भी दो भागों में हम डिवाइड कर सकते हैं, एल्गोरिथम और डिसीजंस। थर्ड स्टेप पे आ जाते हैं शिक्षण सामग्री का चयन। हम जानते हैं शिक्षण सामग्री तीन प्रकार की होती है, audio teaching aids, visual teaching aids, audio visual teaching aids. जिनको सुनकर बच्चा सीखता है वो ऑडियो टीचिंग एड हो गया, जिनको देखकर बच्चा सीख रहा है वो विजुअल हो गया। और कुछ ऐसे टीचिंग एड होते हैं जहाँ सुना भी जाता है और देखा भी जाता है, जैसे टीवी हो गया, जैसे प्रोजेक्टर हो गया जिसमें से ऑडियो भी जिससे कनेक्टेड हो, तो ये सब आता है। अब नंबर थर्ड पे देखते हैं लीडिंग, अग्रसरण। रॉबर्ट आई के डेविस ने तीसरे नंबर पे जो ये सोपान बताया, इसमें सबसे पहले छात्रों में अभिप्रेरणा उत्पन्न की जाती है और दूसरी तरफ अभिप्रेरणा विधियों का चयन किया जाता है। तो लीडिंग के अंदर इन दो कार्यों को हम देखेंगे। सबसे पहले अभिप्रेरणा उत्पन्न करने के लिए कहीं ना कहीं बहुत सारे ऐसे टर्म्स हैं जो अभिप्रेरणा से रिलेटेड हैं, जिनके बिना हम अभिप्रेरणा को या उसके कारक को हम एक तरह से जस्टिफाई नहीं कर सकते। जैसे आवश्यकताएं, नीड्स, अभिवृत्ति, एटीट्यूड, रुचियां, इंटरेस्ट, आदतें, हैबिट्स, संवेग, इमोशंस, आकांक्षाओं का स्तर, लेवल ऑफ एस्पिरेशन, अपेक्षाएं, एक्सपेक्टेशन, पुरस्कार, रिवॉर्ड, दंड, पनिशमेंट, प्रगति का ज्ञान, नॉलेज ऑफ प्रोग्रेस, प्रतियोगिताएं, कॉम्पिटिशन्स, सम्मेलन, कॉन्फ्रेंसेस, परिचर्चाएं, सेमिनार्स, नवीनता, नॉवेल्टी, विद्यालय का वातावरण, स्कूल एनवायरनमेंट। तो ये कुछ ऐसे कारक हैं जो कि मोटिवेट करते हैं। सेकंड नंबर पे हम देखते हैं अभिप्रेरणा विधियों का चयन। अब इनके जब विधियों की बात आती है तो सात जो मोस्ट अप्रोप्रिएट इसकी मेथड्स हैं। सबसे पहला पुरस्कार एवं दंड। बच्चे को पुरस्कार भी देकर हम मोटिवेट कर सकते हैं और दंड देकर भी। सिमिलरली प्रशंसा एवं निंदा।
Praise and reproof. Third number पर है सफलता एवं असफलता, सक्सेस एवं एंड फेलियर। नंबर फोर्थ, प्रतियोगिता एवं सहयोग, कंपटीशन एंड कोऑपरेशन। फिफ्थ पर है प्रगति का ज्ञान, नॉलेज ऑफ प्रोग्रेस। सिक्स्थ, नवीनता, नॉवेलिटी। सेवेंथ, आकांक्षाओं का स्तर, लेवल ऑफ एस्पायरेशंस। तो ये थर्ड स्टेप था आई के डेविस के अनुसार। अब लास्ट में देखते हैं मूल्यांकन। पूर्व निर्धारित उद्देश्यों के आधार पर मूल्यांकन किया जाता है। इसमें भी तीन स्टेप्स आई के डेविस के अनुसार हमें करने चाहिए। सबसे पहले evaluation of learning system, second measuring learning और third mapping organise objectives learning. तो ये जो मूल्यांकन वाला जो पार्ट है, इसके लिए मैंने एक अलग से भी वीडियो बनाई है, आप मेरे चैनल पर जाकर आप इसको भी देख सकते हैं। तो आई के डेविस के ये जो चारों स्टेप्स थे, planning, organising, leading, controlling, nutshell में मैंने बताने की कोशिश करी। मैं आशा करता हूँ कि ये आपको समझ में आया होगा। आपके प्रतिक्रियाएं, आपके क्वेश्चंस आमंत्रित की जाती हैं। धन्यवाद।